नमस्कार दोस्तों, आपका फिर से स्वागत है India's largest free learning platform Unacademy में। और दोस्तों अब आप मुझे इस अनअकैडमी प्लेटफॉर्म में फॉलो भी कर सकते हैं, ठीक है। इसके लिए आपको अनअकैडमी लर्निंग ऐप डाउनलोड करनी होगी और उसमें सर्च में टाइप कीजिएगा सुनील चंद्र जोशी। उसके बाद आपको मेरी प्रोफाइल वहाँ पर नज़र आएगी जिसमें 6 कोर्सेज़ हैं आने वाले टीचिंग एग्ज़ाम्स के लिए। आप मुझे फॉलो वहाँ पे फॉलो के बटन दबा के कर सकते हैं और उन कोर्सेज़ को फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। और एक बात और लोग आप लोगों को बताना चाहूँगा कि अब जो अनअकैडमी की स्पेशल क्लासेस हैं वो फ्री ऑफ कॉस्ट हैं, ठीक है, तो आप फ्री में एक्सेस कर सकते हैं। और दोस्तों BIOLOGY लेक्चर की प्रैक्टिस के सेट्स में आज हमारा पहला लेसन शुरू होगा इंट्रोडक्शन के बाद, कोशा के जीवन में ऊर्जा का प्रवाह, ठीक है, energy flow in life of a cell. इसके अंतर्गत हम ऊर्जा क्या है, उसके विभिन्न प्रकार क्या हैं और ऊष्मागतिकी के नियमों को पढ़ेंगे और इसमें एंजाइम्स की और क्या क्या भूमिकाएं होंगी उनके बारे में भी हम पढ़ेंगे। तो शुरू करते हैं। सबसे पहली बात आती है दोस्तों कि Energy क्या होती है, ठीक है, Energy क्या होगी इसके बारे में हम लोग बात करेंगे। तो ऊर्जा की अगर हम बात करें तो दोस्तों ऊर्जा क्या है, सभी जीवों और निर्जीव में पदार्थों में क्या होती है, ऊर्जा होती है, ठीक है, चाहे वो लिविंग हो चाहे नॉन लिविंग हो। ऊर्जा वास्तव में क्या है, एक शक्ति है या एक आवेश यानी कि चार्ज है जो पदार्थों के संगठन में विभिन्न इकाइयों को जोड़ने के लिए आवश्यक होती है। ऊर्जा का कोई भौतिक स्वरूप या संरचना नहीं होती, ठीक है, एक फिजिकल जो स्ट्रक्चर है वो नहीं होती। इसे केवल क्रियाशीलता के आधार पर ही परिभाषित कर सकते हैं, ठीक है। यह पदार्थों के रूप में परिवर्तन, चेंज इन फॉर्म, ठीक है, पदार्थों की क्या कर सकते हैं, ये रूप में परिवर्तन करता है, एक तो फॉर्म में चेंज करता है, उनकी गति में उत्पन्न करता है पदार्थों में। तो इस प्रकार हम कह सकते हैं कि ऊर्जा वह शक्ति है जो किसी कार्य को संभव बनाती है, ठीक है। या संक्षेप में कहें तो कार्य करने की क्षमता को आप लोगों ने पढ़ा भी होगा कि कैपेसिटी टू do work, कार्य करने की क्षमता को ही क्या कहते हैं हम, ऊर्जा कहते हैं। और दोस्तों ऊर्जा क्या होती है, मुख्य रूप से दो प्रकार की होती है, ठीक है। पहली है कार्यक्षम या विभव ऊर्जा या स्थितिज ऊर्जा, इसको मेनली कहा जाता है पोटेंशियल या स्टोर्ड Energy. किसी पदार्थ के रासायनिक बंधों यानी कि जो केमिकल बॉन्ड्स हैं, ठीक है, में संचित ऊर्जा तथा किसी वस्तु की उच्च स्थिति के कारण उसमें आरक्षित ऊर्जा ही क्या है, कार्यक्षम ऊर्जा है, विभव ऊर्जा है। अर्थात वह ऊर्जा जो तत्काल कार्य करने की स्थिति में नहीं होती परंतु अंदर क्षमता रखती है कि जिससे कार्य संभव हो सके। और दोस्तों इसके उदाहरण देखें हम तो इसमें क्या हो सकता है कि जैसे जो झील में संचित पानी है, ठीक है, वो क्या है, उसकी स्थिति ऊर्जा, वो किसी गति में नहीं है, वहाँ पर रुका हुआ वो पानी है, लेकिन हम उस Energy से क्या कर सकते हैं, जो आजकल विद्युत उत्पादन किया जाता है, बिजली उत्पादन की जाती है, वो इसी स्थिति ऊर्जा का इस्तेमाल करके की जाती है। जो जैसे झील का पानी है, तालाब का पानी जहाँ पर बांध बनाया जाता है, ठीक है।
अब हम बात करेंगे गतिज ऊर्जा यानी कि काइनेटिक ऊर्जा। गतिज ऊर्जा क्या होगी, इसमें गति होगी। गतिज ऊर्जा वह गति है जो कार्य संपन्न करती है, ठीक है। इसमें क्या होगा, कार्य करने क्षमता होती है, गति की स्थिति में होती है। यह ऊर्जा के रासायनिक बंधों यानी केमिकल बॉन्ड्स के टूटने से मुक्त होती है, ठीक है। जो केमिकल बॉन्ड्स अगर ब्रेक होते हैं, ठीक है, तब यह ऊर्जा जो है विमुक्त होती है। तो इसका उदाहरण जैसे खरगोश का तेजी से भागना, ऊंचाई से पत्थर गिरना, मोटर का चलना, बाइक चलाना वगैरह, ये सब चीज़ें क्या हैं, काइनेटिक Energy के उदाहरण है। जिसमें क्या होता है कि दोस्तों, जिसमें क्या है कि कोई गति हो रही होगी किसी वस्तु में, ठीक है। विभिन्न कार्बनिक पदार्थ हैं उसमें क्या होती है, विभिन्न ऊर्जा रहती है, ठीक है। शरीर की जीवित कोशिकाओं में इन पदार्थों का ऑक्सीकरण होता रहता है, ठीक है। जो कार्बनिक पदार्थ हैं, ऑर्गेनिक मैटर, उनमें भी क्या होती है, पोटेंशियल Energy यानी कि स्थिति ऊर्जा होती है। इस क्रिया में रासायनिक बंध टूटते हैं, केमिकल बॉन्ड्स ब्रेक होते हैं। रासायनिक बंधों के टूटने से क्या होगी, गतिज ऊर्जा मुक्त होती है, ठीक है, जिससे विभिन्न कार्य संपन्न होते हैं। अब देखिए गतिज ऊर्जा के कई स्वरूप होते हैं, जैसे ऊष्मीय ऊर्जा, दीप्ति ऊर्जा या प्रकाश, अवरक्त किरणें, इंफ्रारेड रेज और पराबैंगनी किरणें हो गई, एक्स किरणें, गामा किरणें, अंतरिक्ष किरणें, कॉस्मिक रेज जिन्हें कहा जाता है। तो ये दोस्तों यांत्रिक ऊर्जा है, विद्युत ऊर्जा है, ध्वनि ऊर्जा है, नाभिकीय ऊर्जा है, ये सब किसके उदाहरण दोस्तों, गतिज ऊर्जा के, क्योंकि इनमें क्या होती है, एक गति होती है, ठीक है। विभिन्न तंत्रों में विभव ऊर्जा गतिज ऊर्जा में बदलती है और कहीं कहीं पे क्या होता है कि जो स्थितिज ऊर्जा है वही क्या है, गति में बदल जाती है तथा गतिज ऊर्जा विभव में बदलती है, ठीक है। अलग अलग उनका क्या होता है, रोटेशन हो सकता है। गतिज ऊर्जा अपने अन्य स्वरूप में भी बदलती रहती है। पहाड़ों के बाद में रुका हुआ जल स्थिति ऊर्जा का उदाहरण है, ठीक है। जो पहाड़ में बांध बनाए जाते हैं वो स्थिति ऊर्जा का उदाहरण है, वहाँ जो जल रुका हुआ है। परंतु जब वह जल बहने के लिए छोड़ा जाता है तो क्या होगा, गतिज ऊर्जा का रूप ले लेगा, है ना, क्योंकि उसमें गति आ जाएगी। तो अब तो आपको क्लियर होगा कि विभव ऊर्जा और गतिज ऊर्जा क्या है, ठीक है। अब हम बात करेंगे कि जो ऊर्जा की मुद्रा है यानी कि करेंसी है, ठीक है, वो क्या है, एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट। या आपको पता होगा कि एटीपी क्या है, ऊर्जा की मुद्रा है। यह एक क्या है, न्यूक्लियोटाइड है, ठीक है। ये एक प्रकार का क्या है, न्यूक्लियोटाइड है। यह एडेनिन, राइबोज, शर्करा तथा 3 फॉस्फेट समूह के संयोजन से बनता है दोस्तों, ठीक है। जब एडेनिन, राइबोज और एक शुगर आपस में जुड़ती हैं तब जाके क्या है, एक एडिनोसिन ट्राइफॉस्फेट बनता है। जैसे यहाँ देख सकते हैं एडिनोसिन बना है यहाँ पे, ठीक है। इसमें क्या है, 3 फॉस्फेट जुड़े हैं और ये जो विभव होता है ये उच्च ऊर्जा का बंध होता है, इसका जो निशान है इस तरह से, ठीक है। तो क्या है, एक एटीपी का यहाँ पे इस तरह से मॉलिक्यूल बन जाता है, ठीक है। यहाँ पे यही प्रोसेस लिखी गई है कि एडिनोसिन का अणु एडेनिन बेस के एक अणु और राइबोज शर्करा के एक अणु के संयुक्त है, ठीक है। जो एडिनोसिन बेस है और जो राइबोज शर्करा है उसके एक अणु से बनता है। एडिनोसिन एक क्या है, न्यूक्लियोसाइड है दोस्तों, ठीक है। एटीपी के तीसरे फॉस्फेट के टूटने पर क्या होता है कि 7300 कैलोरी जो पर मॉलिक्यूल है उतनी ऊर्जा मुक्त होती है, जो विभिन्न जैविक कार्यों को संपन्न करने के काम आता है, ठीक है।
सभी जीव ऊर्जा वाहक के रूप में ATP का प्रयोग करते हैं, ठीक है, एक Energy कैरियर के रूप में। ये विस्तृत वर्णन बाद में हम इसको पढ़ेंगे दोस्तों, ठीक है। यहाँ पर जो मेनली आप लोगों को देखो एक क्वेश्चन भी बनता है, इसकी फुल फॉर्म आप लोगों को पता होनी चाहिए कभी कभी, क्योंकि ऐसे भी क्वेश्चन बन सकता है कि कोशा में क्या है कि ऊर्जा वाहक हैं ये विभिन्न प्रकार के, जैसे एसिटिल कोएंजाइम है, ये तो ठीक है, और GTP यहाँ पर वर्ड आएगा तो आपको पता होना चाहिए कि ग्वानोसिन ट्राइफॉस्फेट इसका नाम है, ठीक है। 1,3 डाइफॉस्फोग्लिसरिक एसिड, ये तो जब आप पायरुविक एसिड में चेंज होना की प्रोसेस पढ़ेंगे उसमें ये चीज़ें आ जाएंगी, phosphoenol pyruvic acid, acetyl enzyme. और FAD बहुत आता है, तो इसका जो फुल फॉर्म है वो है फ्लेविन एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड। ऐसे NAD है निकोटिनमाइड एडेनिन डाइन्यूक्लियोटाइड, ठीक है। तो उपरोक्त तो सभी जो रसायन है, जो नाम दिए गए हैं यहाँ पे 1 से 7 तक, रूपांतरण से ATP ही मुख्य मध्यवर्ती स्थिति उत्पन्न होती है, ठीक है। ATP की मध्यवर्ती यानी कि NAD2H से 3 ATP बनते हैं, GTP, इनका जो मेन मुख्य कार्य है वो ATP का निर्माण ही है इन सभी का, ठीक है। जितने भी Energy कैरियर्स हैं, जैसे कि NAD2H से 3 ATP बनती हैं, GTP से 1 ATP बनती है और FADH2 से 2 ATP बनता है। अब बात करेंगे दोस्तों ऊष्मागति के नियमों की, ठीक है, लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स। इसमें जो सबसे प्रथम नियम है वो है क्या है कि जैसे अब ऊष्मागतिकी किसे कहते हैं, सबसे पहले इस बात को कहेंगे कि ऊर्जा के विभिन्न स्वरूपों में परिवर्तन की क्रिया, यानी Energy और ट्रांसफॉर्मेशन है दोस्तों, उसका जब हम एक सीक्वेंस में यानी क्रमबद्ध अध्ययन करते हैं उसी को थर्मोडायनेमिक्स कहते हैं, यानी कि ऊर्जा के विभिन्न स्वरूपों में परिवर्तन के अध्ययन को ही ऊष्मागतिकी या थर्मोडायनेमिक्स कहा जाता है। अब प्रमुख नियम में जो इसका सबसे पहला नियम है ऊष्मागतिकी का प्रथम नियम, फर्स्ट लॉ ऑफ थर्मोडायनेमिक्स, इसको देखेंगे। इस नियम के अनुसार आपको पता होगा इसे ऊर्जा संरक्षण का नियम भी कहा जाता है, कभी कभी पूछा सकता है law of conservation of energy. तो इसका जो सही यहाँ पे इसकी परिभाषा है वो यह है कि ऊर्जा को न तो उत्पन्न किया जा सकता है न ही नष्ट किया जा सकता है, यद्यपि ऊर्जा एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है, ठीक है। ऊर्जा ना तो उत्पन्न की जा सकती है ना नष्ट की जा सकती है, हालांकि उसे एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तित किया जा सकता है। ये आप लोगों को अच्छे से पता होगा डेफिनेशन। यह नियम बताता है कि किसी निकाय तथा परिवेश की यानी कि जो सिस्टम है, ठीक है, और उसके जो आसपास के सराउंडिंग्स हैं, संपूर्ण ऊर्जा क्या होगी, स्थिर रहती है, ठीक है। अर्थात जब एक पदार्थ की ऊर्जा कोई मात्रा लुप्त होती है तो उसके दूसरे प्रकार की ऊर्जा अवश्य प्रकट होती है, ठीक है। अगर एक तरह से ऊर्जा लॉस हो रही है तो वो दूसरे फॉर्म में जरूर वो जो है फिर से बनती है, ठीक है।
तो ये इंग्लिश में यहाँ पे दिया गया है कि energy can neither be created not destroyed, although it may converted from one form to other, the total energy in the universe must remain constant। ठीक है, आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जो सिस्टम है और इसके सराउंडिंग्स, ठीक है, किस तरह से जो है इसका यहाँ पे ऊर्जा का एक जो है परिवर्तन हो रहा है। ठीक है, अब आगे पढ़ेंगे कि पदार्थों में क्या है, जो ऊर्जा है वो अनेक रूपों में संचित रहती है। ठीक है, एक रूप से दूसरे रूप में बदलती रहती हैं। जैसे उदाहरण दें कि एक स्वचालित मोटर इंजन में ऊर्जा गैसोलीन के रासायनिक बंधों का, अगर कोई मोटर इंजन है उसमें क्या होते हैं कि गैसोलीन के केमिकल बॉन्ड्स होते हैं, उस द्वारा जो है संरक्षित रहती है, कंजर्व रहती है। इन बंधों के टूटने से क्या होता है, ऊष्मा के रूप में मुक्त हो जाती है। फिर अगर वो बॉन्ड टूटता है, ब्रेक होता है, तो ऊष्मा किस रूप में निकलती है, हीट के रूप में। ठीक है, इस ऊष्मा की कुछ मात्रा यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है, जिसके फलस्वरूप गति होती है। अब यही ऊष्मा की कुछ मात्रा जो है यांत्रिक ऊर्जा में, देखिए कि एक ऊर्जा किस तरह से दूसरी ऊर्जा में बदल रही है, यहाँ पे यही उदाहरण कहना चाह रहा है। इस यांत्रिक ऊर्जा मैकेनिकल Energy का कुछ भाग क्या होता है कि जो इंजन के भागों की रगड़ से पुनः ऊष्मा में बदल जाता है। देखिए तो क्या हो गया, ओवरऑल जो Energy है वो क्या होगी, कांस्टेंट रहेगी। अब देखिए जुगनू का उदाहरण दिया, जुगनू रात्रि के समय रासायनिक ऊर्जा को प्रकाश में बदलता है। ठीक है, और पक्षी स्तनधारी रासायनिक ऊर्जा को तापीय ऊर्जा में बदलकर अपने शरीर को जो तापक्रम जिनका स्थिर रहता है वो इस प्रकार करते हैं। ठीक है, जो रासायनिक ऊर्जा उसको तापीय ऊर्जा में बदलना, तो ऊर्जा का क्या हो रहा है, ट्रांसफॉर्मेशन हो रहा है ना, एक रूप से दूसरे रूप में परिवर्तन, इसी का अध्ययन हम कर रहे हैं। पत्ती का के उदाहरण को लेकर उष्मागति के प्रथम नियम को आसानी से समझा सकता है। अब हम एक क्या है, लीफ का उदाहरण लेंगे दोस्तों। ठीक है, इसमें क्या देखेंगे हम कि पौधों में ऊर्जा का रूपांतरण प्रमुख उदाहरण पौधों की हरी पत्तियों द्वारा होने वाली प्रकाश संश्लेषण की क्रिया, फोटोसिंथेसिस की क्रिया से हम इसको समझेंगे। इस क्रिया में क्या होता है, प्रकाशीय ऊर्जा यानी रेडिएंट Energy, जो सूर्य से आने वाली प्रकाशीय ऊर्जा है उसको हम केमिकल Energy में बदलते हैं प्लांट्स, ठीक है, कार्बोहाइड्रेट्स में जो बदलते हैं। यह ऊर्जा फिर कोशीय श्वसन सेलुलर रेस्पिरेशन मुक्त होती है और विभिन्न जैविक क्रियाओं तथा जटिल क्रियाओं, जटिल यौगिकों के निर्माण में प्रयुक्त होती हैं। जैसे आप यहाँ पर देख सकते हैं चित्र के माध्यम से कि रेडिएंट Energy सन की आई पत्ती में, ठीक है, फोटोसिंथेसिस हुई जिसे एनाबॉलिज्म कहेंगे, क्योंकि यहाँ पे क्या है कि कुछ बन रही है, ठीक है। उसके बाद फूड और मॉलिक्यूल्स, ये फूड मॉलिक्यूल्स बने और रेस्पिरेशन के प्रोसेस में जो कैटाबॉलिक रिएक्शन है CO2 H2O के उत्पाद के रूप में निकले, फिर केमिकल Energy में कन्वर्ट हुई जो synthesis of large molecule in the cell and, यानी कि जो स्टार्च या इनके उस पत्तियों में बन जाता है या सिंथेसिस होता है, तो वही क्या है, केमिकल Energy में क्या है यहाँ पे चेंज हो जाता है इस रेस्पिरेशन की प्रोसेस के दौरान, ठीक है। तो यहीं पे कन्वर्जन दिखाया गया है कि किस तरह रेडिएंट Energy केमिकल Energy में बदल रही है, ठीक है। तो एक कोशा भी क्या है कि ऊर्जा के विभिन्न जो हमारे शरीर में सेल होती है वो भी कैसे अन्य रूपों में बदलती है। जैसे कि कोशा में उपस्थित पॉलीसैकेराइड तथा वसा संचित न होकर केवल रासायनिक परिवर्तन के काम आती है, अपितु अनेक भागों अनेक रूपों में बदलती है। जैसे सेल ऑर्गेनेल्स की गति के लिए यह यांत्रिक ऊर्जा में बदलती है, ठीक है। पेशी कोशा के संकुचन से में जब हमारी मसल कॉन्ट्रैक्शन होता है, तापीय ऊर्जा हीट Energy में बदलती है, जो हीट में बदल जाती है तथा किसी आयन के झिल्ली से होकर गुजरने में यह विद्युत ऊर्जा में बदलती है, ठीक है। तो इस तरह से यहाँ पे हमें बताया गया है अभी तक। आप यहाँ पर देख सकते हैं कि जैसे ये एक कोशिकीय ऊर्जा है, ठीक है, किस तरह से अलग अलग फॉर्म में बदली है। एक छोटे से जो कोशिकीय स्तर पर ऊर्जा का रूपांतरण दिखाया गया है इस चित्र के माध्यम से। यांत्रिक ऊर्जा जो होती है वो पेशी गति जो हमारी मस्कुलर मूवमेंट होता है उसमें होती है। उसमें ऊर्जा सक्रिय शरीर को गर्म बनाने के लिए जो एक ATP है वो किस तरह से बदल रही है अलग अलग रूपों में, यह आप हमको यहाँ पे बताया गया है, ठीक है। प्रकाशीय ऊर्जा जुगनू में पाई जाती है, तो एक क्वेश्चन बन सकता है कि जुगनू में कौन सी ऊर्जा है, पेशी गति में किस तरह की ऊर्जा होती है, ठीक है। शरीर को गर्म करने के लिए हम किस तरह की ऊर्जा का उपयोग करते हैं। और तंत्रिका आवेश जो नर्व इम्पल्स होता है उसमें कैसी ऊर्जा होती है, वो विद्युत ऊर्जा होती है, ठीक है। तो ये आपको पता होना चाहिए। अब देखिए एक और यहाँ पर सरल उदाहरण दिया गया कि इस चित्र 1.4 है, एक निकाय में किस तरह से ऊर्जा का रूपांतरण होता है, ट्रांसफॉर्मेशन ऑफ Energy. अब देखिए यहाँ पे सन है, ठीक है, सूर्य है, उससे रेडिएंट Energy निकली, ठीक है, वो चेंज करती है कौन, ग्रीन लीफ केमिकल Energy में, और कुछ ऊष्मा का भाग जो है बाहर जा रहा है देखिए सराउंडिंग्स में। फिर जो कोल में यानी कि कोयले में जो ऊर्जा होती है वो केमिकल Energy होती है, वो चेंज हो जाती है जब कोयले को जलाया जाता है थर्मल Energy में, ठीक है। आप यहाँ पर समझ सकते हैं दोस्तों कि किस तरह से एक ही ऊर्जा है वो अलग फॉर्म में बदल रही है। रेडिएंट Energy सबसे पहले केमिकल में बदली ग्रीन लीफ के फोटोसिंथेसिस की प्रोसेस द्वारा, ठीक है। फोटोसिंथेसिस प्रोसेस हुई, उसमें लकड़ी होती है, ठीक है, लकड़ी को जलाया गया, कोल बन गया, ठीक है। कोल में यानी कि कोयले में होती है केमिकल Energy. कोयले को अगर हमने जलाया तो वो थर्मल Energy यानी कि तो तापीय ऊर्जा उसमें बदल गया, ठीक है। और जो स्ट्रीम ड्राइवन टरबाइन होते हैं, ठीक है, उसमें किस तरह होती है, मैकेनिकल Energy होती है। फिर मैकेनिकल Energy जब जनरेटर में हम यूज करते हैं उसको इलेक्ट्रिकल Energy में वो विद्युत ऊर्जा में जो है बदल जाती है, ठीक है, कुछ भाग जाता है। और इसी तरह से फिर रेडिएंट Energy, केमिकल Energy जो जनरेटर है वो इलेक्ट्रिकल Energy को रेडिएंट Energy में बदलता है, इससे टेबल लैंप जल जाता है, ठीक है। तो ये क्या है कि एक ही Energy के अलग अलग किस तरह से फॉर्म बदलते हैं वो यहाँ पे दिखाया गया है इस चित्र के माध्यम से।
ठीक है, तो दोस्तों ये था आज पहला नियम जो हमने ऊष्मागतिकी का पढ़ा। इससे आगे भी हम लोग पढ़ाई जारी रखेंगे। आप लोगों को अभी तक के लेसन में कोई भी कन्फ्यूजन हो तो आप कमेंट बॉक्स में मुझसे पूछ सकते हैं। अगले जो इसी लेसन का अगला पार्ट आने वाला है तो उसके लिए आप लोग रेडी रहेगा, जिसमें हम ऊष्मागतिकी का दूसरा नियम पढ़ेंगे। ठीक है, और अन्य भी इस लेसन में जो कोशा के जीवन में ऊर्जा का प्रवाह है, ठीक है, जो Energy ट्रांसफॉर्मेशन है सेल्स में वो कैसे हो रहा है, इस बारे में हम और डिटेल में आगे आने वाले पार्ट्स में पढ़ेंगे। Thank you friends.